श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। देखिए, कल बहुत ही शुभ और दुर्लभ योग है, दुर्लभ दिन है, क्योंकि कल 12 फरवरी के दिन फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष के सप्तमी तिथि है, वो भी रविवार के दिन। देखो, रविवार का दिन होता है भगवान सूर्य को समर्पित और सप्तमी तिथि भी होती है भगवान सूर्य को समर्पित। यानी कि यदि आपके जीवन में तेज की कमी है, यदि आप कोई कार्य अच्छे से नहीं कर पाते हैं, सफलतापूर्वक नहीं कर पाते हैं, यदि आपके मन में बेचैनी रहती है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये उपाय करने से आपके जीवन में तेज की वृद्धि होगी और आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आप सफल हो जाएंगे। देखो, बहुत ही आसान सा उपाय है, पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले भगवान शिव को, भगवान सूर्य की विशेष कृपा अगर आप पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, कई लोग होते हैं जो रोज Surya Dev को अर्घ्य देते हैं, लेकिन कुछ विशेष तिथि अगर रविवार के दिन आती है, जैसे कि ये सप्तमी तिथि जो कि रविवार के दिन ही है, अगर आप इस दिन Surya Dev को अर्घ्य देंगे तो आपका दुर्भाग्य दूर हो जाएगा और आपके सौभाग्य में वृद्धि होगी। देखो, कई लोग होते हैं जो बिल्कुल खुलकर काम नहीं कर पाते हैं, खुलकर बोल नहीं पाते हैं, क्योंकि उनके जीवन में सूर्य जो है, सूर्य ग्रह जो है वो कमजोर अवस्था में होते हैं। तो Surya Dev को बलवान करने के लिए, सूर्य ग्रह को बलवान करने के लिए, क्योंकि अगर बलवान करेंगे तो वो कोई भी काम करेंगे उसमें उनको सक्सेस ही मिलती है, सफलता ही मिलती है। यानी कि यदि आपको कोई भी कार्य में विघ्न आ रहे हैं तो उन कार्यों के विघ्नों को दूर करने के लिए आपको Surya Dev की उपासना करनी चाहिए। देखिए, Surya Dev आपके जीवन में रोगों को दूर करते हैं। <clears throat> Surya Dev का जो तेज है वो आपके शरीर में आए, आपके जीवन में आए, जिससे आप कोई भी कार्य करें, किसी भी जगह जाएं तो लोग आपका मान करें, सम्मान करें, आपके मान सम्मान में वृद्धि हो, तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। देखो, बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही आसान सा उपाय है। कल बहुत ही दुर्लभ योग है, ध्यान रखना, सप्तमी तिथि है और सप्तमी तिथि के साथ साथ नक्षत्र भी स्वाति और विशाखा नक्षत्र है, तो इसमें आपको उपाय करना है, आपको Surya Dev को अर्घ्य देना है। तो अर्घ्य के लिए आप क्या क्या चीज़ लेंगे समझ लो, बहुत ध्यान से समझना, और कल सभी को अर्घ्य देना है। जब आप अर्घ्य देंगे तो ध्यान रखना, जब आप स्नान करेंगे कल के दिन, यानी कि रविवार के दिन स्नान करेंगे, तो हो सके तो एक चुटकी कुमकुम डाल करके आपको स्नान करना चाहिए, ताकि आपके शरीर की नकारात्मक शक्तियां दूर हो। तो कल के दिन लाल कपड़े पहनना, लाल कपड़े में अगर Surya Dev को अर्घ्य देते हैं, लाल कपड़ा भी पहन सकते हैं या आप पीले कपड़े भी पहन सकते हैं, उसमें अगर आप Surya Dev को अर्घ्य देते हैं तो बहुत ही शुभ होता है, आपके शरीर में Surya Dev की ऊर्जा प्रवेश करती है। देखो, करना क्या है, आप एक तांबे का पात्र लेना, तांबे के पात्र के अंदर जल भरना, साथ में लेना एक टुकड़ा गुड़। गुड़ तो आपको लेना ही है। देखिए, गुड़ के साथ लेंगे एक चुटकी रोली, लाल मिर्ची के बीज, सात बीज हों तो आप बीज भी इस जल के पात्र के अंदर डाल सकते हैं। और उसके बाद आपको Surya Dev के सामने खड़े हो जाना है और Surya Dev के बारह मंत्रों का जाप करना है। ओम मित्राय नमः, ओम रवे नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम भानवे नमः, ओम खगाय नमः, ओम पुष्णे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम मारीचाय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम सावित्रे नमः, ओम आर्काय नमः, ओम भास्कराय नमः। देखिए, ये बारह मंत्रों का आपको जाप करना है। देखिए, यदि आपके पास लाल मिर्ची के बीज नहीं है तो अगर नी भी डालोगे तो भी चलेगा, कम से कम एक टुकड़ा गुड़ का तो आपको जल के पात्र के अंदर डालना ही है। और तांबे का पात्र ही होना चाहिए, क्योंकि हमारे शरीर में ऊर्जा का जो प्रवेश है वो बहुत ही तीव्र गति से आता है। बारह नाम मंत्र का जाप कर लिया, उसके बाद Surya Dev को अर्घ्य देना है। Surya Dev को अर्घ्य के लिए आप क्या करेंगे, जल का पात्र अपने मस्तक से उठाएंगे और बिल्कुल धीरे धीरे पतली धारा में आपको Surya Dev को अर्घ्य देना है। और अर्घ्य देते समय यही सूर्य सहस्त्रांशो तेजो राशि जगतपते अनुकंपयाम माम भक्त्या ग्रहणार्ध्यम दिवाकर, इस श्लोक का, इस मंत्र का जाप करें। यदि ये मंत्र श्लोक नहीं आता है तो ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का भी जाप करके Surya Dev को अर्घ्य दे सकते हैं। ठीक है, आप थोड़ा सा जल अर्पित करना, फिर रुकना, फिर जल अर्पित करना, फिर रुकना, फिर पूरा जल अर्पण कर देना, यानी कि तीन बार में पूरा जल आपको अर्पण करना है। जल अर्पण करने के बाद आपको वहीं पर खड़े होकर के सात बार घूम जाना है, सात बार परिक्रमा करनी है। परिक्र-, परिक्रमा करते हुए ओम सूर्याय नमः का जाप करना है। बस इतना सा उपाय करना है। देखिए, हो सके तो लाल रंग का गुड़हल का फूल भी आप भगवान शिव के इसमें अर्घ्य में डाल सकते हैं। देखिए, ये पूरी जानकारी पूज्य गुरुदेव के अनुसार ही दी गई है। अब आपको अंत में भगवान सूर्य को प्रणाम करना है और जीवन में जो भी रोग है वो दूर हो, जीवन में सफलता मिलती जाए, जीवन में मान सम्मान मिले, ऐसी आपको प्रार्थना करनी है। और बस ये सुंदर सा उपाय कल बहुत ही दुर्लभ योग है, रविवार के दिन सप्तमी तिथि है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।